नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है। तो दोस्तों <clears throat> कल हमने बात करी थी कि बॉस BANKNIFTY के लिए BANKNIFTY की एक्सपायरी थी, तो हमने कहा था कि यार सेलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हम मार्केट में देख सकते हैं यू कि बॉस यहाँ पर एक सेलिंग पोजीशन मार्केट में आ, बनाना ठीक रहेगा। BANKNIFTY में Nifty में हम लोग बुलिश थे क्योंकि सिंपल सा रीज़न था कि BANKNIFTY काफ़ी स्ट्रॉन्ग, BANKNIFTY में काफ़ी वीक चार्ट दिखाई दे रहा था और Nifty में काफ़ी स्ट्रॉन्ग चार्ट हमें दिखाई दे रहा था। और एक अच्छा यहाँ पर हमें मौका मिला भी सेलिंग करने का। हमने ये कहा था कि बॉस यहाँ से अगर मार्केट ये फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड के लेवल को क्रॉस करता है तो हम यहाँ पर एक सेल पोजीशन मार्केट में उठा सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद मार्केट ने थोड़ा बहुत रिकवरी में यहाँ पर एक क्लोजिंग दिया है, ठीक है। अब ये जो रिकवरी है, अब सिंपल इसी से आप आइडिया लग जाएगा आपको कि ये जो रिकवरी यहाँ पर BANKNIFTY में हुई है और आप यही रिकवरी देखिए Nifty में, ठीक है। तो जो स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स हैं मार्केट में, जो भी स्टॉक के केस में आप यही चीज़ अप्लाई कर सकते हो। ये देखिए कि इंडेक्स के करेक्शन होने पर स्टॉक में कितना करेक्शन आ रहा है, ठीक है। इसे आम भाषा में शायद बीटा कहा जाता है, किसी स्टॉक का बीटा कितना है, या मतलब एक यही एक टर्म है शायद, या फिर एक दू, दूसरी टर्म है इसी के लिए, ठीक है। तो ये देखना है आपको कि इसका इंडेक्स से रिलेटेड ये कितना मूव करता है, किस तरीके से मूव करता है, ठीक है। जो वीक प्लेयर होगा मार्केट में वो इंडेक्स इंडेक्स अगर एक परसेंट गिरेगा तो वो डेढ़ परसेंट गिरेगा, और अगर जो स्ट्रॉन्ग प्लेयर है मार्केट में, जो स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स हैं, वो इंडेक्स अगर एक परसेंट ऊपर चढ़ेगा तो वो डेढ़ परसेंट ऊपर मार्केट में चढ़ेगा, मतलब उससे ज़्यादा ऊपर चढ़ेगा, ठीक है। और वीक प्लेयर क्या होगा, जब मार्केट अगर एक परसेंट ऊपर चढ़ेगा तो वीक प्लेयर पॉइंट फाइव परसेंट ही ऊपर जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप मार्केट में एनालाइज कर सकते हो। सिंपल सा चार्ट देख के भी हमने यही चीज़ कहा था कि यार Nifty बहुत आ, काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है तो बुलिश ट्रेड हम Nifty में प्लान करेंगे, ठीक है। और BANKNIFTY में हम लोग बेरिश ट्रेड हमने क्या कहा था, हमने ये कहा था कि बेरिश ट्रेड हम कब प्लान कर सकते हैं BANKNIFTY में, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा साइन यही दिखा रहा था केवल कि ये होल्ड कर रहा था ये जगह पर मार्केट में, ठीक है। तो बेरिश ट्रेड हमने उतना प्लान यहाँ पर किया नहीं था। अब यहाँ पर क्या आपको करना चाहिए, BANKNIFTY तो अभी मैं कहूँगा कि थोड़ा अवॉइड करने वाली सिचुएशन बन रहा है, क्योंकि यहाँ से जब भी ऐसी टेल्स मार्केट में बन जाती हैं तो मार्केट को फॉलो, देखिए यहाँ पर मार्केट नीचे तो आया है, इस ट्रेंड लाइन के नीचे आया है BANKNIFTY, परंतु यहाँ पर फॉलो अप सेलिंग नहीं मिल रही है, ठीक है। जिस तरह की स्ट्रॉन्ग सेलिंग मार्केट में होनी चाहिए वैसे नहीं दिखाई दे रही है। और वहीं Nifty देखेंगे तो Nifty अपसाइड पर मूव करने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा है। तो यहाँ से एक अपसाइड मोमेंटम हमने कहा था कि अगर मार्केट 19,850 के ऊपर मूव करता है या 140 के ऊपर जाता है तो आपको एक अच्छा मूव Nifty में देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ओपन होते ही मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर आपको सबसे पहले देखने को मिला। देखिए यही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस हो जाती है लेवल्स की, जो मैं आपको लेवल देता हूँ कि बस 19,840, 850 के ऊपर 840, 850 हमने लेवल डिस्कस किया था। और वो सिंपल था, उसका यही लॉजिक था कि इसके ऊपर पहले रिसेंट बायर्स के ऊपर जब मार्केट जाएगा या फिर इस सेलिंग जोन के ऊपर जब मार्केट जाएगा तब मार्केट में आप, आपको एक अच्छा मूव आता हुआ दिखाई देगा। उससे पहले अच्छा मूव मार्केट में आना थोड़ा सा मुश्किल है। तो यहाँ से अब ऐसा दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर अब मार्केट में यहाँ पर बायर्स की फ्रेश एंट्री हुई है। जैसे यहाँ पर एक सेलिंग मूव आया पहले और उसके बाद मार्केट ने रिकवरी रिकवर होना शुरू करा और एक अच्छा यहाँ पर डबल बॉटम मार्केट बनाता हुआ अपसाइड पर मूव कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक अच्छा मूव हमें आता हुआ दिखाई दे रहा है Nifty में। तो ये अगर Nifty मान लीजिए कल के दिन में फ्लैट अगर मार्केट ओपन होता है इसी जोन में 19,850 के नीचे मार्केट ओपन होता है और फिर अगर हाई क्रॉस करता है तो ये कोशिश करेगा 900 920 तक जाने की, ठीक है। अब ये अगर Open Interest आप देखोगे तो कल जो 19,800 बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखा रहा था, आज वो उतना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस Open Interest में रहा नहीं है, ठीक है। एक रीज़न उसका ये भी है क्योंकि इसके ऊपर क्लोज दिया है 19,800 के, नेक्स्ट रेजिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है 19,900, वहाँ तक की मुझे लगता है ये जर्नी कंप्लीट करेगा अगर यहीं कहीं पे मार्केट फ्लैट ओपनिंग देता है और अगर 19,820 के भी ऊपर आपको निकलता हुआ मार्केट, मान लीजिए इसके नीचे ओपन होता है, यहाँ से 820 के ऊपर निकलता है मार्केट, तो एक हमें एक अच्छा मूव यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे सकता है। अब इसका लॉजिक सिंपल सा मैंने आपको उस दिन भी यही बताया था कि मार्केट ने पहली बार जब यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, ठीक है, पहली बार यहाँ पर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, दूसरी बार वापस मार्केट वापस इसको बहुत समय बाद मार्केट ने टेस्ट किया, तो ऐसे ही मार्केट इसके ऊपर निकलना इसका थोड़ा सा मुश्किल था, ठीक है। तो आपको ये याद होगा कि जब ये बुलिश मूव मार्केट में आया था तब भी मैंने आपसे यही कहा था कि ये 19,850 और 900 वाला ये जो जोन है ये मार्केट में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, क्योंकि पुराना पुराने टाइम पे मार्केट ने यहाँ से सेल ऑफ आया था, ठीक है। तो अभी यहाँ पर बार बार मार्केट इस चीज़ को ऊपर, बायर्स इसको ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहाँ से एक अच्छा मूव हमें अपसाइड पर कल के दिन देखने को मिल सकता है। एक अच्छा मूव हमें तभी देखने को मिलेगा जब जब मार्केट में एक ठीक ठीक ओपनिंग हो, एक almost flat to flat to या स्लाइटली गैप अप मार्केट में अगर ओपनिंग होती है तो हमें एक अच्छा मूव अपसाइड पर Nifty में देखने के लिए कल मिल सकता है। और अगर मार्केट में काफ़ी बड़ी गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि मार्केट में price action कैसा बन रहा है, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, थोड़ा इंतजार करके ट्रेड लीजिए। क्या यहाँ पे गैप ओपन होकर मार्केट नीचे आ रहा है और यहाँ कहीं पे मार्केट सपोर्ट लेके फिर अपसाइड पे मूव कर रहा है, तो यहाँ पर आप बुलिश price action पे बाई कर सकते हैं, यहाँ पर बुलिश price action बाई कर सकते हैं, या आपका स्विंग आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। इस तरीके से आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। अगर किसी भी केस में मार्केट में यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है तो BANKNIFTY में दिक्कत होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अच्छा खासा बुलिश मूव है और स्विंग भी काफ़ी दूर रहेंगे, ठीक है। लेकिन BANKNIFTY में अगर थोड़ा सा भी गैप डाउन यहाँ पर मूव होता है तो मार्केट में तुरंत एक सेलिंग मूव आपको आता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। तो अगर मार्केट में यहाँ पर BANKNIFTY में फ्लैट अगर मूव होता है तो यहाँ पर मेरी अभी कोई भी राय नहीं है यहाँ पर बाय करने की, क्योंकि प्रॉब्लम यहीं पे है कि BANKNIFTY में अभी भी रेजिस्टेंस अच्छे खासे हैं। तो अगर आपको बाय करना है तो Nifty is a good instrument, ठीक है। तो दोनों ही केस के मैंने आपको बता दिया। BANKNIFTY में अगर मान लीजिए फ्लैट ओपनिंग होकर ऊपर जाता है तो अभी मतलब बाय करने की सलाह तो मैं अभी नहीं दूंगा। छोटी मोटी क्वांटिटी आपको बाय करना है तो फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड के ऊपर आप बाय कर सकते हो, लेकिन बाइंग करना है तो Nifty is a good instrument और कल एक्सपायरी भी है Nifty की, तो Nifty अच्छा इंस्ट्रूमेंट है।
गैप अप अगर बहुत बड़ा BANKNIFTY में ओपन हो जाता है तो आपको थोड़ा देखना पड़ेगा कि यहाँ पर मार्केट में price action कैसा बनना है, क्योंकि ये जो जोन है इसके ऊपर हमें एक अच्छा मूव मार्केट में देखने को मिलेगा। जो रिसेंट ये जो या फिर ये वाला जोन मान लीजिए आप, जहाँ से मार्केट में पिछली बार ये सेलिंग आई है, ठीक है, इस जोन के ऊपर मार्केट में एक आपको अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। यहाँ कहीं पे मार्केट गैप अप ओपनिंग दे पहले और थोड़ा सा टाइम स्पेंड करके फिर अपसाइड पर निकल रहा है, लेकिन गैप अप ओपनिंग में केवल दिक्कत यही आ जाती है कि आपका जो प्रॉफिट है वो पहले ही निकल चुका है, तो थोड़ा सा संभल कर ट्रेड करना है, बस कुल मिला के इतनी सी बात मैं बता रहा था, ठीक है। Open interest BANKNIFTY का आज डिस्कस करने मतलब क्योंकि आज ही डेवलप हुआ है हालांकि, लेकिन इसमें फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखा रहा है। FII जो एक्टिविटी है वो भी सिमिलर टू कल की जैसे ही है, कुछ खास इसमें चेंज भी आया नहीं है। कॉल और पुट दोनों दस दस हज़ार के आसपास बाइंग है, फ्यूचर्स और स्टॉक्स में कोई बड़ी एक्टिविटी नहीं। तो कुल मिला के Nifty स्ट्रॉन्ग दिख रहा है BANKNIFTY से। कल की कमेंट्री आज भी वही है, मैं कुछ नया आज करा नहीं है मैंने यहाँ पर, आप देखेंगे कल का भी। तो ये तीन सेक्शन कल के जैसे ही दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर। तो एक पोजिशनल ट्रेड मुझे लगता है कि आप बना सकते हैं Nifty 19,850 के ऊपर आप एक पोजिशनल ट्रेड Nifty में बना सकते हैं। नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी के लिए एक अच्छा हमें बुलिश मूव यहाँ पर Nifty में देखने को मिल सकता है अगर मार्केट ने मूव सस्टेन करा तो, क्योंकि एक अच्छा यहाँ पर पॉइंट केवल इतना ही है कि अपने रेजिस्टेंस, जो पिछला रेजिस्टेंस है उसके आसपास बहुत कंसोलिडेट कर रहा है Nifty, which is very good sign, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर एक एंटिसिपेशन है कि अच्छा मूव यहाँ पर आ सकता है। dollar अभी भी देखेंगे तो अभी भी कोई ऐसा कुछ वाह वाह करके स्ट्रक्चर नहीं बना के वो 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 क्या बना दिया वैसा, ऐसा कुछ नहीं बना यहाँ पर, ठीक नहीं वही चल रहा नॉर्मल जो चल रहा था इतने समय से। तो यहाँ पर भी मैं यही कहूँगा थोड़ा वेट करिए, थोड़ा इंतजार करिए, यहाँ पर भी कोई अच्छे स्ट्रक्चर बनने दीजिए, या तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट का कैंडल बनने दीजिए पहले पूरा, फिर उसके बाद उसका हाई क्रॉस करता है तो हम यहाँ पर एक बाइंग साइड पर ट्रेड प्लान करेंगे। तब तक के लिए नहीं, अभी तो मैं यहाँ पर कोई भी ट्रेड प्लान करने से डर रहा हूँ थोड़ा सा, ठीक है दोस्तों। तो ये था मेरा Nifty, BANKNIFTY और dollar का एनालिसिस। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिए, Sensibull के हिंदी चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए, and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.